नमस्कार, knitting and crochet tutorial में आपका स्वागत है। आज मैं आपको सिंगल कलर का ये बहुत बेहतरीन design है जो बताने जा रही हूँ। इसे आप कार्डिगन, sweater वगैरह में डाल सकते हैं। आइए हम अब आपको ये design कैसे बनता है ये बता दे रहे हैं। ये पहली सिलाई है। पहली सिलाई में ये पहला फंदा हम उतार लेंगे। उसके बाद ये एक उल्टा फंदा बुनेंगे, धागा पीछे करेंगे। अब ये तीन फंदा में से ये तीसरा फंदा जो है इसे इस तरह से इसके ऊपर से गिरा देंगे। उसके बाद ये दो फंदा बचता है, इसमें एक सीधा फंदा बुनेंगे, धागा आगे करेंगे, फिर एक सीधा फंदा बुनेंगे, फिर एक उल्टा फंदा, उसके बाद पांच सीधा फंदा, फिर एक उल्टा, उल्टा बुन, एक उल्टा बुनने के बाद धागा हम आगे ही रखेंगे और इन दोनों फंदा को मिला करके एक सीधा फंदा बुनेंगे इस तरह से। उसके बाद एक, दो और ये तीन सीधा फंदा। उसके बाद फिर एक उल्टा, धागा पीछे, ये तीसरा फंदा को फिर इस, उसी तरह गिरा देंगे जैसे यहाँ किनारे में हम गिराए हैं इसके ऊपर से। उसके बाद पहला फंदा सीधा बुनेंगे, धागा आगे करेंगे, उसके बाद फिर एक सीधा फंदा बुनेंगे, ये किनारे का फंदा उल्टा बुन लेंगे। उल्टे तरफ से जहाँ उल्टा है वहाँ उल्टा बुनेंगे और जहाँ सीधा है वहाँ सीधा बुनेंगे। ये तीन उल्टा, फिर एक सीधा, पांच उल्टा, ये पांच उल्टा, फिर एक सीधा, फिर पांच उल्टा, एक सीधा, इसके बाद तीन उल्टा, दूसरी सिलाई में ये पहला फंदा उतार लेंगे, उसके बाद वाले फंदे को एक उल्टा फंदा बुनेंगे, धागा पीछे करेंगे। अब ये तीन फंदा हम सीधा बुनेंगे। ये तीन फंदा सीधा, धागा आगे, एक उल्टा, धागा पीछे। अब ये पांच सीधा फंदा बुनेंगे। धागा आगे, एक उल्टा फंदा, धागा पीछे। अब ये जाली वाला फंदा है, इसे हम सीधा बुन लेंगे। उसके बाद धागा आगे करेंगे और फिर इन दोनों को मिला करके इस तरह से बैक साइड में सिलाई डालेंगे और एक सीधा फंदा बुनेंगे। फिर ये एक और दो सीधा फंदा बुनेंगे, धागा आगे, एक उल्टा, धागा पीछे, फिर तीन सीधा फंदा। उल्टे तरफ से जहाँ उल्टा है वहाँ उल्टा बुनेंगे और जहाँ सीधा है वहाँ सीधा बुनेंगे। ये पांचवी सिलाई है। पांचवी सिलाई में फिर उसी तरह ये पहला फंदा उतार लेंगे, एक उल्टा फंदा, धागा पीछे करेंगे। फिर पहली सिलाई की तरह ही ये तीसरा फंदा को इस तरह से ऊपर से उतार देंगे। उसके बाद एक सीधा फंदा, धागा आगे, फिर एक सीधा फंदा, धागा आगे, एक उल्टा, पांच सीधा फंदा, ये पांच सीधा फंदा, फिर धागा आगे, एक उल्टा, धागा पीछे। फिर देखिए ये दो जाली वाला, ये दो फंदा हम सीधा बुनेंगे। फिर धागा आगे कर लेंगे और इन दोनों को मिला करके एक सीधा फंदा बुनेंगे। उसके बाद एक सीधा फंदा, फिर धागा आगे, एक उल्टा। अब ये तीन, ये तीसरा फंदा फिर उसी तरह गिराएंगे, एक सीधा, धागा आगे, फिर एक सीधा। उल्टे तरफ से जहाँ उल्टा है वहाँ उल्टा और जहाँ सीधा है वहाँ सीधा बुनेंगे। ये सातवीं सिलाई है। ये दस सिलाई का डिजाइन है, दस सिलाइयों में बनता है। ये देखिए, ये पहला फंदा उतार लिए, एक उल्टा, फिर ये तीन सीधा बुनेंगे, धागा आगे, एक उल्टा, धागा पीछे, फिर पांच सीधा फंदा, ये पांच सीधा फंदा, धागा आगे, एक उल्टा फंदा, धागा पीछे, ये तीन सीधा फंदा होगा, धागा आगे कर लेंगे। अब ये दोनों फंदा को एक साथ एक सीधा फंदा, धागा आगे, एक उल्टा, फिर तीन सीधा, उल्टे तरफ से, जहाँ उल्टा है वहाँ उल्टा और जहाँ सीधा है वहाँ सीधा बुनेंगे। ये नौवीं सिलाई है, इसमें पहला फंदा हम उतार देंगे, फिर ये एक उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे, फिर इस फंदा को इस तरह से गिरा देंगे और एक सीधा फंदा, धागा आगे, फिर एक सीधा फंदा, धागा आगे, एक उल्टा, धागा पीछे। अब देखिए यहाँ ये एक दो तीन और ये चार जाली का फंदा है। अब हम यहाँ इस जाली में, पहले वाले जाली में सिलाई डालेंगे और इस तरह से ये फंदा निकाल लेंगे। इस फंदा को पूरा खींचना है इस तरह से। फिर दूसरे जाली में सिलाई डालेंगे और उसी तरह इसे लंबा खींच लेंगे, ढीला रखेंगे इसको। फिर ये तीसरा जाली है और ये चौथा जाली है। ये देखिए इसको इस तरह से ढीला रखेंगे। उसके बाद ये एक दो तीन चार और ये पांच सीधा, धागा आगे, एक उल्टा, धागा पीछे, फिर पांच सीधा, धागा आगे, एक उल्टा, फिर उसी तरह ये तीसरा फंदा गिरा देंगे। देखिए ये तीसरा फंदा इस तरह से गिरा देंगे। उसके बाद एक सीधा फंदा, धागा आगे, फिर एक सीधा फंदा, एक उल्टा। ये दसवीं सिलाई है, इसमें ये एक सीधा, फिर तीन उल्टा, एक सीधा, फिर ये पांच उल्टा, एक सीधा। इसके बाद हम चार उल्टा बुनेंगे।
ये चार उल्टा फंदा और ये पांचवा उल्टा फंदा है। इसे हम इन चारों फंदा के साथ, ये जो चार फंदा है इसके साथ हम इस उल्टा फंदा को ए, एक साथ एक उल्टा फंदा बुनेंगे। फिर धागा पीछे कर देंगे, एक सीधा फंदा, धागा आगे, तीन उल्टा, ये देखिए ये design बन गया है। अब ये ग्यारहवीं सिलाई हम पहली सिलाई की तरह बुनेंगे। ये तीन, तीन सीधा, धागा आगे, फिर एक उल्टा, धागा पीछे, ये पांच सीधा फंदा, एक उल्टा, धागा आगे ही रहेगा। अब फिर हम उसी तरह जैसे पहली सिलाई में यहाँ पे जाली बनाए थे उसी तरह इस बार भी धागा आगे रख करके ये दो फंदा का एक फंदा बनाएंगे। उसके बाद फिर तीन उल्टा फंदा, तीन सीधा फंदा, फिर धागा आगे, एक उल्टा, अब तीन सीधा फंदा। इसी तरह जैसे ये दूसरी आगे बनाए हैं उसी तरह इस design को हम आगे रिपीट करेंगे। उम्मीद है ये design आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगा। धन्यवाद।